हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आज के दिन का पहला वीडियो अगर आपने मिस किया होगा तो ज़रूर देख लेना। IRCTC से रिलेटेड बहुत बड़ी खबरें हम लोग को देखने को मिल रही है। मैनेजमेंट का भी बहुत बड़ा बयान है, इंटरव्यू यहाँ पे दिया है। सो ज़रूर इस वीडियो को देख लेना, कंप्लीट वीडियो है, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। फर्स्ट टाइम विजिट किया चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना एंड FREE STOCK MARKET CLASSES को जरूर फॉलो कर सकते हो, लिंक ऊपर आई बटन पे या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों, यहाँ पे हम लोग बात करने वाले एक ऐसी कंपनी देखा गया तो उसका मतलब मार्केट के हिसाब से हम लोग को मोनोपोली देखने को मिलती है। मोनोपोली मतलब मैं Stock Market के हिसाब से बात कर रहा हूँ। अगर बाकी अगर चीज़ देखी गई तो बहुत सारे कंपनीज ऐसी है जो कि वो बिजनेसेस यहाँ पे करती रहती है एंड इस कंपनी से भी ज़्यादा कस्टमर उस दूसरे कंपनी के पास है, बट वो लिस्टेड नहीं है। सो हम लोग ज़रूर कह सकते हैं ये कंपनी लिस्टेड है, इसीलिए ये मोनोपोली फिलहाल एंजॉय करती है। मतलब कोई भी इस तरीके की न्यूज़ सामने आती है तो कोई ऑप्शन ही नहीं बचता, हमें सिर्फ एक ही नाम फिलहाल तो देखने को यहाँ पे मिल जाता है। सो दोस्तों, कौन सी कंपनी है बहुत ही ईजीली आप लोगों को समझ में आ जाएगी, क्योंकि एक बहुत ही शानदार डेटा सामने आ रहा है। सो डेटा कौन सा है दोस्तों, तो फिलहाल डेटा है दोस्तों सितंबर मंथ का डेटा फिलहाल रिलीज़ हो चुका है। सो सितंबर महीने में कौन सा डेटा रिलीज़ हो चुका है दोस्तों, तो डेटा सामने आ चुका है कार्ड के इस्तेमाल का। यस, कार्ड तो आप लोगों ने ज़रूर सुना होगा, क्रेडिट कार्ड, राइट, ज़रूर सुना होगा आप लोगों ने। तो सितंबर मंथ का डेटा सामने आ चुका है दोस्तों। यहाँ पे बताया जा रहा है कि क्रेडिट कार्ड का इस्तेमाल सितंबर मंथ में बहुत ही हायर लेवल पे जाते हुए देखने को मिल रहा है। बहुत सारी शॉपिंग्स जो हुई है, ऑनलाइन शॉपिंग, वो यहाँ पे कोई भी अलग-अलग कंपनीज हो सकती है क्रेडिट कार्ड की, बट जो माध्यम है वो क्रेडिट कार्ड का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा इस्तेमाल यहाँ पे हो रहा है। इसके पीछे के कुछ रीज़न भी है, क्योंकि आपको पता है कि बहुत सारे अलग-अलग लेवल के डिस्काउंट भी यहाँ पे प्रोवाइड किए जाते हैं। सो सितंबर मंथ में हम लोग ज़रूर कह सकते हैं बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे खरीदारी की जा चुकी है क्रेडिट कार्ड के थ्रू। अगर हम लोग ईयर ऑन ईयर बेसिस यहाँ पे बात करें दोस्तों, तो लगभग ये जो डेटा है पिछले सितंबर से इस सितंबर में 57% ज़्यादा है। Yes, 57% year on year basis. And हम लोग ये तो नहीं बोल सकते कि यहाँ पे, अ, लास्ट टाइम कोविड था एंड इस वक्त नहीं, क्योंकि आप सभी लोगों को यहाँ पे पता है कि ये ऑनलाइन शॉपिंग की बातें हैं, राइट, क्रेडिट कार्ड की बात करें। हाँ, स्टिल हम कह सकते हैं कुछ इंपैक्ट तो ज़रूर रहेगा, बट स्टिल यहाँ पे जो परफॉर्मेंस है वो तो बहुत ही शानदार ग्रो होते हुए देखने को मिल रहा है। एंड दोस्तों, अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो मंथ ऑन मंथ, ये तो ईयर ऑन ईयर बेसिस हो गया, month on month last month में जितना था उससे 3% ज़्यादा क्रेडिट कार्ड का इस्तेमाल यहाँ पे हम लोग को बढ़ते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त शॉपिंग चल रही है एंड ये शॉपिंग के पीछे क्रेडिट कार्ड का हाथ है जो कि यहाँ पे बताया जा रहा है। सो दोस्तों, यहाँ पे जैसे मैंने कहा कि सितंबर मंथ तक का डेटा यहाँ पे अवेलेबल है, तो वो मैं आपके सामने पेश करना चाहूँगा।
सो दोस्तों जो डेटा रिलीज हुआ है उसमें बताया कि मतलब क्रेडिट कार्ड का इस्तेमाल करके कितने करोड़ रुपए का इस्तेमाल किया जा चुका है या फिर खर्च किया गया है। यस, ये परफेक्ट वर्ड रहेगा, क्रेडिट कार्ड से कितना रुपया खर्च किया गया है। सो मंथली मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, सितंबर के ऊपर आएंगे, बट सबसे पहले जुलाई मंथ की मैं बात करना चाहूँगा। जुलाई मंथ में दोस्तों लगभग seventy five thousand one hundred and nineteen rupees in crore इतना ज़्यादा खर्च क्रेडिट कार्ड से यहाँ पे किया जा चुका है जुलाई मंथ की। थोड़ा सा मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ तो आप लोगों को इजी पड़ेगा, कितना 75,000 से ज़्यादा ऑब्वियसली करोड़। देन आ जाता है कौन सा, अगस्त मंथ। सो अगस्त मंथ में कितना हो गया दोस्तों, तो अगस्त मंथ में लगभग अप्रॉक्सीमेटली 78,000 करोड़ इतना रुपया खर्च किया गया है क्रेडिट कार्ड से। ये वो चीज़ें खरीदी गई है, शॉपिंग की गई है, पेमेंट किए गए हैं, जो कि डेटा बढ़ते बढ़ते जा रहा है। एंड सितंबर मंथ की बात करें दोस्तों तो ये लगभग 80,500 करोड़ के आसपास अप्रॉक्सीमेटली मैं बात कर रहा हूँ। सो इतनी ज़बरदस्त ग्रोथ हम लोग को देखने को फिलहाल यहाँ पे मिल रही है। सो सितंबर मंथ में भी यहाँ पे लगा था कि क्या इतना ज़बरदस्त रिकवरी मतलब चलता रहेगा यहाँ पे पेमेंट, तो यस दोस्तों पेमेंट अभी भी बहुत ही ज़बरदस्त यहाँ पे चल रहा है। एंड क्रेडिट कार्ड की यहाँ पे बातें कर रहे हैं हम लोग, तो आप सभी लोगों को पता है क्रेडिट कार्ड में नंबर वन कौन है, H D F C bank. Yes दोस्तों H D F C bank ये नंबर वन है, बट ये उसका क्रेडिट कार्ड का अलग ऐसा कोई बिजनेस लिस्टेड नहीं है। तो लिस्टेड कौन सा है, तो आप सभी लोगों को ऑलरेडी पता है जो मार्केट में जुड़े हुए स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, उसका जो एक बिजनेस है sbi card, आप सभी लोगों को पता है। यस, ये बिजनेस अलग से लिस्टेड है। एंड जैसे मैंने कहा कि कार्ड से रिलेटेड कोई भी खबर आ जाए, सीधा जो फोकस जाता है वो sbi card के ऊपर ही चला जाता है। एंड उसी का फ़ायदा आज के दिन sbi card उनके SHARE HOLDER को यहाँ पे हुआ है। ऑब्वियसली मैं डिटेल बताऊंगा कि कितना फ़ायदा sbi card को भी यहाँ पे हुआ है, बट ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है जो कि आप लोगों को यहाँ पे पता होनी चाहिए। ऑब्वियसली डिस्क्लेमर ज़रूर देना चाहूँगा, येस ये कंपनी मेरे पोर्टफोलियो में बहुत बार मैं आप लोगों को यहाँ पे बता भी चुका हूँ। बहुत ही सस्ते दाम पे लिया हुआ है, मैं हज़ार के भी नीचे तीन डिजिट में था तब से यहाँ पे मैं होल्ड कर रहा हूँ, बट थोड़ा सा अनलकी रहे इस कंपनी के बारे में, क्योंकि कभी भी Stock ऊपर भागता है, एक बड़ा जो ग्रुप है आप सभी लोगों को पता है सी ओवर होल्डिंग, वो बार बार यहाँ पे वो माल बेचते रहते हैं, वो उनका अपना मतलब हिसाब है, जब वो चाहे वो माल बेच सकते हैं। बट उससे क्या हो गया, जब भी sbi card हम लोग को हज़ार के यहाँ पे जाते हुए देखने को मिलता था, उसके बाद वो वापस नीचे आता था तीन डिजिट में। बट देखा गया तो कंपनी का बिजनेस कोई डेटोरिएट नहीं हुआ था, कंपनी बिजनेस अच्छा ही कर रही थी। इस वक्त भी कंपनी ने परफॉर्मेंस अच्छा ही यहाँ पे दिखाया हुआ है। सो यहाँ पे अगर मैं जैसे मैंने कहा कि एच डी एफ सी बैंक सबसे टॉप लेवल पे देखने को मिल रहा है, जो सबसे ज़्यादा इस्तेमाल हुआ है, लगभग बीस हज़ार दो सौ बीस करोड़ के आसपास का खर्च यहाँ पे H, H D F C bank के क्रेडिट कार्ड से हुआ है। देन देखा गया है दोस्तों तो आई सी आई सी आई बैंक भी कोई पीछे नहीं है, आई सी आई सी आई बैंक से भी सत्रह हज़ार दो सौ करोड़ के आसपास का खर्च हुआ है। एंड sbi card की अगर हम लोग बात करें, यस यहाँ पे स्पेसिफिकली sbi card हम लोग को यहाँ पे मिल जाएगा। तो वो कितना है, लगभग 14,698 समथिंग ऐसा ही डेटा है। सो हम लोग कह सकते हैं sbi card की जो ग्रोथ है वो मैसिवली बढ़ते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। इनका अलग से कार्ड का बिजनेस अभी तक तो हम लोग को लिस्टेड देखने को नहीं मिला है। सो जो भी बेनिफिट होता है सिर्फ और सिर्फ अगर आपको Invest करना है तो sbi card में ही Invest आप लोग यहाँ पे कर सकते हो। सो बहुत ही शानदार डेटा देखने को यहाँ पे मिल रहा है। प्लस दोस्तों आप सभी लोगों को पता है नए कस्टमर, यस नए कस्टमर भी यहाँ पे जुड़ते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। सो कितने कस्टमर जुड़े हैं एंड कौन से इसमें, so number one H D F C bank में कितने नए कार्ड्स के कस्टमर जुड़ चुके हैं, 2.44, अ, अगर लैक्स की अगर हम लोग बात करें इतने नए कस्टमर जुड़ते हुए देखने को मिल रहे हैं, नए कार्ड धारक हम लोग ऐसा यहाँ पे बोल सकते हैं। Then दोस्तों अगर हम लोग बात करें आईसीआईसीआई बैंक की, तो आईसीआईसीआई बैंक में 2.33 लैक्स इतने नए कस्टमर कार्ड होल्डर्स यहाँ पे जुड़ते हुए देखने को मिल रहे हैं। एंड sbi card की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो sbi card में कितने जुड़ रहे हैं, 1.75 लैक्स इतने नए कस्टमर्स ऐड होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। सो डेफिनेटली जो ग्रोथ है sbi card की ये पिछले मंथ के हिसाब से बहुत ही सॉलिड नज़र यहाँ पे आ रही है एंड इसी का फायदा हम लोग को आज H D F C, H D F C ने sbi card में यहाँ पे देखने को मिल चुका है। सो दोस्तों आप देख सकते हैं, ये देखिए sbi card and payment services ये शेयर मैंने ओपन किया है एंड आज के दिन आप देख सकते हैं Stock सीधा साढ़े तीन परसेंट से ज़्यादा रॉकेट की तरह भागते हुए देखने को यहाँ पे मिला है। कंपनी बिल्कुल भी खराब नहीं है। बार बार जैसे मैंने आपको बताया यहाँ पे अगर छः महीने का डेटा भी ठीक रहेगा, ये देखिए जब भी कंपनी अगर आप लोग चेक करोगे इस तरह की एक हायर लेवल पे गई है, ये जो बड़ी प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली यूजुअली हम लोग को, जैसे मैंने आपको कहा कि एक बड़े SHARE HOLDER है वो बार बार इसका माल यहाँ पे बेच रहे हैं। अगेन कह रहा हूँ, इससे अर्थ ये नहीं कि कोई गड़बड़ी करके उनको अपने पैसे की रिक्वायरमेंट रहेगी, उनको लगता होगा कि नहीं बस हो गया इतना पैसा काफ़ी है, तो इसलिए वो बार बार प्रॉफिट बुकिंग करते होंगे। सो अगर हम लोग बात करें फाइनली जाके अभी वापस ये हम लोग को 1100 के ऊपर जाते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। होप रखेंगे कि इस वक्त वो जाके यहाँ पे बड़ा माल ना बेचे, अगर वो बेचेंगे तो वापस ये Stock नीचे आएगा। इससे कोई Stock खत्म नहीं होता है, जीरो नहीं होता है, बट वो मोमेंटम है वो रुक जाता है यहाँ पे। सो इसीलिए हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं कि sbi card कोई खराब कंपनी ने एक साल की बात करें तो 35% से ज़्यादा के रिटर्न्स दे चुके हैं। बट ये देखिए अभी भी एक ही दायरे में देखने को मिल रहा है। वही डर कि कभी भी हायर लेवल पे जाता है तो यहाँ पे 2 से 3 बार सी ए होल्डिंग ग्रोवर्स की बात करें तो उन्होंने क्या किया है, बार बार माल यहाँ पे बेचा है। सो कंपनी बिल्कुल ख़राब नहीं है, 1 लाख करोड़ का मार्केट कैप वाली कंपनी है। सो ज़रूर अगर आप चाहो तो sbi card के ऊपर फोकस यहाँ पे रख सकते हो। मोनोपोली बिजनेस, जैसे मैंने कहा लिस्टिंग के हिसाब से मैं मोनोपोली कह रहा हूँ। अगर ग्राउंड रियलिटी के ऊपर जाएंगे तो H D F C number 1 पे देखने को मिल रहा है, then I C I C I bank अभी ओवरटेक करते हुए देखने को मिल रहा है, एंड then अगर हम लोग बात करें sbi card तो है ही। सो, ये चीज़ें हम लोग को देखनी है। देखिए Shareholding Pattern की बात करें तो 69% से ज़्यादा प्रमोटर के ही पास है, प्रमोटर मतलब क्या है, अगर मैं क्लिक कर लेता हूँ तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ही आप लोगों को मिल जाएगा 69.34। ये देखिए मैक्सिमम शेयर इन्हीं के पास है। देन फॉरेन इन्वेस्टर की बात करें तो यहाँ पे पहले 5% था, देन 8, देन 12, 13। फॉरेन इन्वेस्टर को ये अच्छा लग रहा है शेयर। डीआईएस की बात करें तो वो भी आप लोग देख सकते हैं अच्छा खासा होल्डिंग बढ़ते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। देन पब्लिक की बात करें तो थोड़ा-थोड़ा हिस्सेदारी उनकी कम हो रही है। सो ओवरऑल अगर मैं बात करूँ दोस्तों तो sbi card बहुत ही शानदार Stock है, बहुत ही अच्छा Stock है, ऐसा पर्सनली मुझे यहाँ पे लगता है। मेरा ही कोई रिकमेंडेशन नहीं है, ये आपके ऊपर है, आप चाहो तो रह सकते हो या फिर एग्जिट कर सकते हो। सर आपके पास है, यस सर आप कंटिन्यू करने वाले, ऑब्वियसली यस। ये कंपनी अरे अभी अभी तो जस्ट शुरू हुई है, अभी तो कुछ हुआ भी नहीं है। मतलब अगर मैं इसका मैक्सिमम चार्ट पैटर्न भी ओपन करता हूँ तो कोई खास परफॉर्मेंस नहीं है। मार्च 2020 में आया था, इसकी एंट्री भी बहुत कमाल की थी कोविड के वक्त, एंड पूरा जो company super duper listing gain देने वाला था पूरा का पूरा क्रैश हो गया सीधा नीचे। बट कोई बात नहीं, ये थैंकफुली ये Stock अच्छा था, इसलिए आप देख सकते हो बाद में रिकवर भी हुआ, राइट। तो ये अच्छे कंपनीज में रहने का एक अच्छा फ़ायदा भी होता है कि गिरावट तो होगी बट कमबैक भी होगा। एंड मुझे ऐसा लगता है ये कंपनी और भी आगे जाके परफॉर्मेंस दे सकती है। सो, बहुत ही शानदार ये न्यूज़ थे, हम लोग कह सकते हैं कि sbi card यहाँ पे अच्छी तरीके से ग्रो कर रहा है, आगे भी अच्छा खासा परफॉर्मेंस दे सकता है। एंड अगर आप लोग यहाँ पे चेक भी करोगे, ये देखिए ये कोई स्पॉन्सर वाला वीडियो नहीं है, स्पॉन्सर वाला, सिर्फ आपको इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा। आप देख सकते हो यहाँ पे अलग अलग ऑफर्स, तनिष्क की अगर हम लोग बात करें वो भी डिस्काउंट प्रोवाइड कर रहे हैं अगर आप sbi card के थ्रू पेमेंट करते हो तो, या फिर अगर आप लोग अमेजॉन के साइट पर जाओगे तो आप देख सकते हैं ten, ten percent cashback on all S B I credit and debit cards. मतलब बताने का मकसद क्या है कि इसके कारण ऑनलाइन शॉपिंग बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है and ultimately sbi card का बिजनेस बहुत ही अच्छी तरीके से ग्रूम यहाँ पे होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो, बहुत ही लंबी अवधि के लिए बहुत ही बढ़िया Stock है ऐसा मुझे लगता है। एंड सबसे खास बात, सिक्योर्ड है, थोड़ी ना एसबीआई की तरफ भागने वाली है, एसबीआई तो रहेगी तो sbi card भी रहेगी। ये एक मतलब हम कह सकते हैं हमारे लिए एक एडिशनल पॉइंट है जो कि हमें टेंशन नहीं देता है, राइट। सो आशा करता हूँ आप लोगों को डेटा समझ में आया होगा, तो चाहो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर भी कर सकते हो। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।